हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रदीप स्वागत करता हूं आप सभी का अपने एक नए वीडियो में। फ्रेंड्स, अगर आपने भी jssc यानी कि jharkhand staff selection commission के संयुक्त स्नातक प्रशिक्षित शिक्षक प्रतियोगिता परीक्षा 2016 यानी combined graduate trained teacher competitive examination cgttce 2016 भर्ती के लिए अप्लाई किया था और आप इसके एग्जाम में अपीयर हुए थे, लेकिन अपना roll number याद नहीं होने के कारण अपना score card ना ही आप चेक कर पा रहे हो और ना ही डाउनलोड कर पा रहे हो, तो आप इस वीडियो पर बने रहें, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूं कि आप अपना roll number कैसे पता करोगे और उस roll number के हेल्प से अपना score card कैसे चेक करोगे और डाउनलोड करोगे। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगे तो सब्सक्राइब करके जुड़े रहें हमारे साथ। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो roll number पता करने के लिए सबसे पहले आपको jharkhand staff selection commission के ऑफिशियल वेबसाइट पर आना होगा। यहाँ पर आने के बाद आपको स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे जाना होगा। जैसे ही आप नीचे व्हाट्स न्यू वाले सेक्शन पर पहुंचोगे, यहाँ पर आपको score card link for cgttce 2016 लिखा हुआ देखने को मिलेगा। आपको इस पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे, आप एक नए पेज पर पहुंच जाओगे और यहाँ भी आपको score card link for cgttce 2016 लिखा हुआ देखने को मिलेगा और इसके जस्ट नीचे आपको डिटेल्स लिखा हुआ देखने को मिलेगा। आपको इस पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे, आपके स्क्रीन पर एक पॉपअप मैसेज देखने को मिलेगा जिसमें ये लिखा होगा कि आपको एक एक्सटर्नल वेबसाइट पर रिडायरेक्ट किया जा रहा है। उस एक्सटर्नल वेबसाइट के कंटेंट्स और प्राइवेसी पॉलिसी के लिए jharkhand staff selection commission का कोई रिस्पॉन्सिबल नहीं होगा। इसके साथ ही आपको यहाँ पर ओके का ऑप्शन देखने को मिलेगा। आपको इस पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप ओके पर क्लिक करोगे, फिर से आप एक नए पेज पर पहुँच जाओगे। यहाँ पर आने के बाद आपको स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे जाना होगा। जैसे ही आप नीचे जाओगे, यहाँ पर आपको forgot roll number का ऑप्शन देखने को मिलेगा और इसके नीचे आपसे जो भी डिटेल्स मांगा जाए वो सारा डिटेल्स एंटर करके आप अपना roll number पता कर सकते हो। तो roll number पता करने के लिए सबसे पहले आपको अपना कैटेगरी यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। कैटेगरी में आपको B C two, E B C one, S C, S T, S T P T G और अनरिजर्व्ड का ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसमें से आप जिस कैटेगरी से बिलोंग करते हो उस कैटेगरी को यहाँ पर सेलेक्ट कर ले। तो कैटेगरी सेलेक्ट करने के बाद आपको अपना सब्जेक्ट सेलेक्ट करना होगा। सब्जेक्ट में आपको Bangla, commerce, economics, English, Farsi, geography, Hindi, home science, Ho, Kharia, Khortha, Kurukh, Kurmali, maths and physics, Mundari, music, Nagpuri, Odia, Panchparganiya और संथाली का ऑप्शन मिलेगा। अप्लाई करते टाइम आपने जिस सब्जेक्ट को सेलेक्ट किया था उस सब्जेक्ट को यहाँ से भी आप सेलेक्ट कर ले। सब्जेक्ट सेलेक्ट करने के बाद कैंडिडेट्स नेम फर्स्ट लेटर यानी कि आपको अपने नाम का फर्स्ट लेटर यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा।
लेटर सेलेक्ट करने के लिए यहाँ पर आपको ए से लेकर जेड तक का ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसमें से आपके नाम का जो फर्स्ट लेटर है उस लेटर को यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। फर्स्ट लेटर को सेलेक्ट करने के बाद आपको अपना डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के लिए यहाँ पर आपको झारखंड के सभी डिस्ट्रिक्ट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, जैसे कि बोकारो, चतरा, देवघर, धनबाद, दुमका। इसी तरह से यहाँ पर आपको सभी डिस्ट्रिक्ट्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसमें से आपने जिस डिस्ट्रिक्ट से अप्लाई किया है उस डिस्ट्रिक्ट को यहाँ पर सेलेक्ट कर दे। सेलेक्ट करने के बाद आपको अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के लिए जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपको एक कैलेंडर देखने को मिलेगा। इस कैलेंडर के हेल्प से आपको अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेना है। डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको सर्च फॉर roll number का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आपको अपना roll number देखने को मिल जाएगा और इस roll number के हेल्प से आप अपना score card चेक कर सकते हो, देख सकते हो या फिर आप डाउनलोड भी कर सकते हो। score card किस तरह से डाउनलोड करना है इसका डिटेल वीडियो आपको इस वीडियो के आई बटन पर और एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा। उस वीडियो के हेल्प से आप आसानी से अपना score card देख सकते हो, चेक कर सकते हो और डाउनलोड भी कर सकते हो। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आगे भी आपको इस तरह के और भी वीडियो चाहिए या फिर इस भर्ती से संबंधित और भी कोई अपडेट चाहिए तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके ज़रूर रख लें। धन्यवाद।